Hello everyone, welcome back to Martina's activity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं Bengal का एक बहुत ही फेमस स्वीट डिश शेयर करने वाली हूँ आप लोगों से। इसे रोशबोरा कहते हैं। ये बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बनने वाली है। चलिए क्विकली बनाया जाए। यहाँ पे मैं एक हांडी ले ली, उसमें मैं हाफ कप शुगर ऐड कर रही हूँ। ये ऑलमोस्ट फिफ्टी ग्राम्स शुगर है। इसमें मैं थोड़ा सा पानी दे दी। आप लोग मेरी तरह मिस्टेक मत कीजिएगा, ये स्टील का हांडी में थोड़ा हीट हो गया था इसीलिए कलर डिसकलर हो गया, बट नो इशू, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी फ्लेवर में। ये मैं चाशनी बना रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल चाशनी है, ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है। ये पानी और शुगर अच्छा से डिज़ोल्व हो चुका है। अब मैं इसमें दो इलायची इसे तोड़ के मैं डाल दे रही हूँ। ये वेस्ट Bengal में ये स्वीट बहुत ही फेमस है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली है, झटपट वाली एक स्वीट डिश। तो यहाँ पे मैं अच्छा से चाशनी को बॉईल कर रही हूँ और मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर ऐड की, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो उसे। अब ये बॉईल हो जाने दीजिए। तब तक यहाँ पे मैं एक पैन में वन टेबलस्पून घी ऐड की और उसमें ऐड की हाफ कप sooji, जिसे रवा भी बोलते हैं। अब इन सबको अच्छा से रोस्ट करना है और ड्राई रोस्ट ही करूँगी। ये मीडियम फ्लेम पे रोस्ट कीजिएगा, क्यों रवा बहुत जल्दी आ, कलर चेंज हो जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा से जब आपको लगेगा एक अच्छा सा खुशबू आ रहा है, तब आप क्या कीजिएगा, फ्लेम को एकदम ही लो कर दीजिएगा। जो मीडियम फ्लेम से एकदम लो फ्लेम कर दीजिएगा। करके कुछ देर और इसे आ, रोस्ट करेंगे। और मैं इसे मैं आज आ, पानी से बनाऊंगी। आप चाहो तो इसमें मिल्क भी ऐड कर सकते हो, वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर दी वन कप वाटर। जिस कप से मैं sooji ली थी उसी, जिस कप से शुगर ली थी उसी कप से मैं वाटर ऐड की। Half cup sugar, half cup sooji. अब वन कप वाटर से मैं धीरे धीरे वाटर से मैं इसे अच्छा से एक डो कंसिस्टेंसी जैसा इसे कुक करूँगी। एकदम लो रखिएगा क्यों sooji थोड़ा जैसा गल भी जाए और चारों तरफ से एक कंबाइंड डो जैसा हो जाए, उस स्टेज तक हमें ये कुक करना है। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनती है फ्रेंड्स, बिलीव मी, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, तभी आप लोगों को पता चलेगा ये बहुत ही यमी बनती है। और रोशबोरा बोलते हैं हम लोग, तो <laughs> पता नहीं सब जगह अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है इसे। तो इसे चलिए थोड़ा अब गैस ऑफ करके ठंडा कर लेते हैं। देखिए ठंडा होने के बाद इस कंसिस्टेंसी पे आ जाना चाहिए। अब जब इसे मिक्स करोगे, हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेना तो थोड़ा इजी हो जाता है इसे मिक्स करना।
और वरना फिर वो चिपक चिपक जाती है ना थोड़ा। देखिए मैं अच्छा से इसे बहुत अच्छा सा एक मसाज दे रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मिल्क पाउडर। मैंने इसीलिए इसे डो बनाने के टाइम वाटर से ही बनाया है। अब मैं इसमें ऐड की half teaspoon of baking powder, two teaspoon milk powder, half teaspoon baking powder. अब इन सबको बहुत अच्छे से कंबाइन करना है, बहुत अच्छे से एक परफेक्ट डो बनाना है। देखिए इस तरीके से हमारा डो रेडी है। अब मैं इस तरीके से लंबा लंबा शेप दे रही हूँ। आप चाहो तो इसे राउंड शेप भी दे सकते हो। शेप टोटली आपके ऊपर मैटर करता है। अपने मनपसंद शेप दो। मैं इस तरीके से हाथ में थोड़ा सा घी लगा के इसे शेप दे रही हूँ और एक साइड में मैं ऑलरेडी कढ़ाई पे ऑयल चढ़ा चुकी हूँ। इसे देखिए, देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ना। ये बहुत बहुत टाइम कंज्यूमिंग रेसिपी है। बहुत कम वक्त पे आपके घर पे अगर कोई फटाक से गेस्ट आ जाती है, कुछ नहीं है, कोई लाने वाला नहीं है, आप ये बना के दे सकते हो। देखिए अब मैं वो स्वीट्स एक एक करके फ्राई कर रही हूँ। और जब आप फ्राई करोगे, ये मीडियम फ्लेम पे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, हाई फ्लेम पे फटाफट फ्राई कर देने से भी चलेगा। ये बहुत आ, मुझे almost thirty to thirty five minutes लगी। क्यों वक्त इसी में लग गया, क्यों वो डो ठंडा होगा देन ही मैं हाथ लगा पाऊँगी। जब तक वो डो ठंडा नहीं होगी तो मैं हाथ नहीं लगा पाऊँगी। देखिए ये चाशनी ऑलरेडी गर्म है, मैं एक एक करके फ्राई कर रही हूँ और डायरेक्ट ये चाशनी पे मैं दे दे रही हूँ। तो आप लोग भी इसी प्रोसीजर फॉलो कीजिएगा स्टेप बाय स्टेप, तो ही परफेक्ट रोशबोरा मिलेगी आप लोगों को। और मेरी रेसिपी विदाउट स्किपिंग देखते रहिएगा तो परफेक्शन के संग आपकी रेसिपी भी बनेगी। देखिए ये इतनी सॉफ्ट हो गई कि फटफट जा रही है। देखिए वो बहुत काफ़ी एक्चुअली वो काफ़ी देर रह चुका था तो एक थोड़ा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया था। अब मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। देखिए ये कितना परफेक्ट बना है ना। आप लोग भी इसी तरीके से बनाना और अपने फ्रेंड्स फैमिलीज़ को भी खुश करना। दिवाली आ रही है, दिवाली पे भी बनाओ, तो दिवाली पे तो स्वीट्स बनना ज़रूरी है, है ना। Without sweets Diwali is incomplete. तो कैसी लगी ये रेसिपी वीडियो ज़रूर बताना, और अगर अच्छी लगी आप लोगों को तो एक लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब कर दो। फेसबुक से देख रहे हो तो प्लीज़ फॉलो कर दो, ताकि मैं अच्छा अच्छा वीडियोस ले आऊँ आप लोगों के लिए। तो आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं एक नए दिन एक नए वीडियो के संग। तब तक आप लोग भी सावधानी से रहो। Take care, tata.